हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएं।
सानन्दमानन्दवने वसन्तम् आनन्दकन्दं हतपापवृन्दं वाराणसीनाथ मनाथ नाथं श्रीविश्वनाथं शरणं प्रपद्ये। Jyotish Ratan Kendra चैनल में हमारे सभी दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मेरे प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा और आज के इस वीडियो में आपके साथ मैं बात करने वाला हूं मासिक राशिफल के विषय में। और ये जो मासिक राशिफल है माह सितंबर 2021 से संबंधित है, यानी कि सितंबर 2021। और मेष राशि से लेकर के हम मीन राशि तक सभी राशियों के जो जातक हैं उनके विषय में बात करेंगे, बताएंगे कि सितंबर का महीना उनके लिए क्या लेकर के आ रहा है। और अगर कोई किसी भी राशि में कोई तकलीफ है, कष्ट है, परेशानियां हैं, तो साथ में उसका उपाय भी आपको बहुत ही सरल उपाय देंगे, जो कि हम राशिफल के अंत में बताया करते हैं। वो भी आप ध्यान से सुनेंगे तो आपको उसकी भी जानकारी प्राप्त हो जाएगी। और अगर उन उपायों को करेंगे तो निश्चित रूप से आपका महीना बहुत ही आराम से, बहुत शांतिपूर्ण ढंग से निकल जाएगा। लेकिन इससे पहले कि हम आपके साथ राशिफल की चर्चा करें, आइए जो ये महीना जो सितंबर का है, इसमें गोचर में ग्रहों की स्थिति किस प्रकार की रहने वाली है, पहले आइए इसके विषय में बात कर लेते हैं। तो देखिए साथियों, सूर्य जो हैं वो 16 सितंबर दिन गुरुवार को रात्रि एक बजकर तेरह मिनट पर अपनी स्वयं की राशि सिंह से निकलेंगे और अपनी सम राशि कन्या में इनका प्रवेश होगा, जहां पर इनकी युति अपने मित्र ग्रह मंगल के साथ होगी और माह के अंत तक ये बनी रहेगी इनके साथ युति, मंगल के साथ सूर्य की, तथा अपने समग्रह बुध के साथ भी इनकी युति बनेगी इसी कन्या राशि में, जो कि बुध की राशि है। और यहाँ पर बड़ा अच्छा राजयोग का निर्माण करेंगे सूर्य इनके साथ आकर के। और ये युति जो है 22 सितंबर तक बनेगी, बहुत कम समय तक के लिए। 16 सितंबर से 22 सितंबर तक जो है वो बनेगी बुध के साथ, और 16 सितंबर से 30 सितंबर तक मंगल के साथ कन्या राशि में। मंगल अस्त एवं मार्गी अवस्था में 6 सितंबर दिन सोमवार को अपनी मित्र राशि सिंह से निकलेंगे और अपनी शत्रु राशि कन्या में प्रवेश कर जाएंगे और पूरे माह इसी राशि में ही बने रहने वाले हैं। यहाँ पर इनकी युति अपने शत्रु ग्रह बुध के साथ रहेगी 22 सितंबर तक तथा 16 सितंबर से अपने मित्र ग्रह सूर्य के साथ होगी इनकी युति, जैसा हम अभी आपको बता चुके हैं, जो कि माह के अंत तक बनी रहेगी। इसी प्रकार बुध ग्रह जो है 22 सितंबर दिन बुधवार को अपनी स्वयं की राशि जो कन्या है, जहां पर वो विराजमान है, वहां से निकलेंगे और अपनी मित्र राशि तुला में उनका प्रवेश होने वाला है, उदय और मार्गी अवस्था में। तथा इस राशि में इनकी युति अपने परम मित्र ग्रह शुक्र के साथ बनेगी, जो कि माह के अंत तक बनी रहेगी, सितंबर के अंत तक। हालांकि बुध जो है वो 27 सितंबर को वक्री हो जाएंगे, उल्टी चाल चलना आरंभ करेंगे माह के अंत में जाकर के। गुरु बृहस्पति वक्री और उदय अवस्था में अपनी सम राशि कुंभ में पूरे माह संचार करते रहेंगे। शुक्र 5 सितंबर को दिन रविवार होगा, अपनी नीच राशि जिस जो कन्या है उसमें फिलहाल चल रहे हैं, लेकिन ये यहां से 5 सितंबर को निकलेंगे अपनी नीच राशि कन्या से और अपनी स्वयं की राशि तुला में इनका प्रवेश होगा और इस राशि में इनका साथ अपने परम मित्र ग्रह बुध के साथ रहेगा 22 सितंबर से माह के अंत तक। इसी प्रकार शनि वक्री अवस्था में और उदय अवस्था में अपनी स्वयं की राशि मकर में संचार करते रहेंगे पूरे माह। राहु अपनी मित्र राशि वृषभ में संचार करेंगे पूरे माह और केतु अपनी मित्र राशि वृश्चिक में संचार करेंगे पूरे महीने। तो ये थी ग्रहों की गोचर में स्थिति जो रहने वाली है इस सितंबर के महीने में, और इसी के आधार पर ही 12 राशियों के जो जातक हैं उन पर अच्छे और बुरे प्रभाव देखने में आएंगे, जिसका हम चर्चा अब आपसे एक एक राशि के विषय में खोल करके करेंगे डिटेल में। जो धनु लगन के जातक हैं, यानी कि Sagittarius असेंडेंट जातक हैं बेस्ड, उनके मासिक राशिफल की हम चर्चा कर रहे हैं। सबसे पहले आपके साथ चर्चा हम कर रहे हैं आपके व्यवसाय को लेके कि व्यवसाय के हालात इस माह सितंबर में आपके कैसे रहने वाले हैं। तो साथियों, मैं बताना चाहता हूं कि इस सितंबर के महीने में आपके जो व्यवसाय के हालात हैं वो उन हालातों में एक तनाव मानसिक रूप से आपको जरूर रहेगा। वो इसलिए कि शनि की साढ़े साती का अंतिम चरण आपके जीवन में चल रहा है।
और ये उनतीस अप्रैल तक चलेगा, ज़्यादा लंबा समय नहीं रह गया है, कुछ महीनों की बात है। अब बात करते हैं आपसे कि आपके लिए ये कैसा समय है। देखिए भाई, आप धनु लगन के जो जातक हैं, धनु लगन के, उनको मैं बताना चाहता हूं कि बुध अपने ही राशि में बैठे हैं, मूल त्रिकोण राशि में बैठे हैं, उच्च के होकर के बैठे हैं और बहुत सुंदर पंच महापुरुष राजयोग भी बना रहे हैं। तो निश्चित रूप से, निश्चित रूप से आपको अपने कार्यों में सफलताएं तो मिलेंगी, लेकिन वहां पर उनके शत्रु ग्रह मंगल भी बैठे हैं। वो उन सफलताओं को जो आप हासिल करना चाहते हैं और जो आसानी से आपको हासिल होने वाली थी, यानी कि थोड़े से परिश्रम से ही करने से कुछ बेहतर रिजल्टों की प्राप्ति होने वाली थी कार्य क्षेत्र में, आपके व्यवसाय में, वहां वो मंगल उसमें थोड़ा विघ्न पैदा कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि आपको नहीं मिलेंगी, बिल्कुल मिलेंगी। निराश ना हो, हौसला अपना नीचे ना आने दें, कम ना हो, पूरा हौसला रखें और हिम्मत रखें और अपने काम में लगे रहें। निश्चित रूप से आप सफल होने वाले हैं। और इतना ही नहीं, जहां आप कार्यरत हैं वहां की बात तो मैंने की, मैं बाहर की भी बात कर रहा हूं। कुछ और अपॉर्चुनिटीज, कुछ और आपको अवसर, कुछ बढ़िया अवसर बाहर से भी आपको प्राप्त होंगे। उनको प्राप्त करना है, नहीं करना है, मतलब उनको एक्सेप्ट करना है, नहीं करना है, ये सब आपके ऊपर निर्भर करेगा। ग्रहों की ओर से आपको पूरा सपोर्ट है, बस मंगल विघ्न डाल रहे हैं तो उसको अगर कोई बीच में कुछ रुकावट, कोई विघ्न बाधा कोई अगर आती है आपके कार्यों में, तो आपने घबराना नहीं है, पूरे जोश के साथ लगे रहिए, क्योंकि सफलता आपको निश्चित रूप से मिलने वाली है। ये मैं आपको स्पष्ट रूप से बोल रहा हूं, इसमें कोई अगर मगर नहीं है। और जहां तक इस बात का प्रश्न है कि माह के मध्य में, क्योंकि सूर्य जो हैं राशि परिवर्तन करेंगे अपना, और जब वो सूर्य राशि परिवर्तन करेंगे तो मंगल उनके परम मित्र हैं और बुध के साथ मिलकर के वो बुधादित्य राजयोग बनाएंगे और मंगल के साथ मिलकर के भी राजयोग बनाएंगे, लक्ष्मी योग। तो एक तरीके से साथियों, भाग्य का भी आपको साथ मिल रहा है, माह के मध्य तक तो पूर्ण रूप से मिल रहा है, और उसी का परिणाम ये आएगा कि जब सूर्य 16 सितंबर से आएंगे आपके दशम भाव में, करियर हाउस में, और बुध के साथ मिलकर बनाएंगे बुध आदित्य राजयोग, तो जो राजनीति के क्षेत्र में लोग राजनीति करते हैं उनके लिए भी ये बहुत सफलता का समय होगा।
कोई बहुत अच्छा, और जो रोजगार में है उनको भी किसी बड़े पद पे प्राप्ति उनकी हो सकती है, उनको किसी बड़े ओहदे की, या फिर कोई बहुत अच्छी अहम जिम्मेवारी कोई आपको मिल सकती है अपने पदाधिकारियों के द्वारा। यानी कि एक तरीके से कह सकते हैं हम दूसरे शब्दों में कि आपका वर्चस्व रहेगा अपने कार्य क्षेत्र में माह के मध्य से अंत तक। यूं तो पूरा महीना ही अच्छा है, लेकिन मैंने विशेष रूप से जो जोर दे करके कह रहा हूं वो माह के मध्य से अंत तक का समय बोला है। लेकिन इस समय में आप एरोगेंट ना हो, बहुत सामान्य बन करके रहिए, व्यवहार कुशल रहिए, एरोगेंट नहीं होना। ये तो ग्रह हैं, बदलते रहते हैं। आज कुछ अच्छा दिलाएंगे, कल कुछ आपको थोड़ा कड़वा भी पीना पड़ेगा। तो इसलिए अपने आप को बैलेंस में रखिए, संतुलन बनाए रखिए अपना, और व्यवहार सबके साथ अच्छा रखिए। और अब आके बात करेंगे आपके आय के विषय में, इनकम के विषय में, सुख साधनों के विषय में। तो देखिए, आय तो आपकी रेगुलर होगी, अच्छी होगी। आय में किसी प्रकार की मुझे कोई कमी नहीं दिखाई नहीं दे रही है, आय बराबर होगी। लेकिन हाँ, सेविंग्स तो होंगी, लेकिन जिस मात्रा में आपको करनी चाहिए थी इनकम के हिसाब से, वो करने में कहीं ना कहीं आपसे चूक होगी या कमी रहेगी। सुख सुविधाओं का लाभ भी पूर्ण रूप से आप नहीं उठा पाएंगे। और आगे अब बात करते हैं प्रेम संबंधों की। तो देखिए, ये जो समय चल रहा है माह के आरंभ से और माह के मध्य तक, यानी 22 सितंबर तक, वैसे तो मैं अगर देखूं तो पूरा महीना कह सकता हूं मैं ये सितंबर का आप धनु लगन के जातकों के लिए, प्रेम संबंधों के लिए और वैवाहिक संबंधों के लिए भी बहुत अच्छा है। यानी कि जो लोग, मैं इसको थोड़ा खोल के बता समझा देता हूं कि जो लोग पहले से अपनी रिलेशनशिप में थे या हैं, उनकी रिलेशनशिप में मजबूती आएगी। और अगर वो अपनी रिलेशनशिप को कन्वर्ट करना चाहते हैं अपने मैरिड लाइफ में, तो वो भी बहुत आसानी से कर पाएंगे। और विशेष रूप से माह के आरंभ से लेकर माह के मध्य के बीच में बहुत आसानी से हो जाएगा। थोड़ी बहुत उलझने आएंगी, कुछ कहीं से कुछ थोड़ा विरोधाभास भी होगा, उनकी परवाह मत कीजिए, अपने काम में लगे रहिए, हो जाएगा, सक्सेस हो जाएंगे अंततः गोत्वा। विवाहित व्यक्तियों का वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा? वैवाहिक व्यक्ति जो हैं उनके वैवाहिक सुख जो हैं, देखिए सुख तो बरकरार रहेगा। सुखों में कभी-कभी बीच में थोड़ी सी एक तरीके से कमी आ सकती है, जब बीच में थोड़ी बहुत आपस में नोक-झोंक हो जाती है, तो नोक-झोंक जैसी स्थिति भी होगी बीच-बीच में, लेकिन सुख मिलते रहेंगे। और 22 सितंबर के बाद आपके जो सुख हैं उनमें और अधिक वृद्धि होगी।
आप में एक दूसरे के प्रति प्यार और कमिटमेंट, मतलब एक दूसरे के प्रति कमिटेड होंगे। पारिवारिक संबंध, पारिवारिक संबंधों में थोड़ी सी कमी, सहयोग में कमी रहेगी। आपको वैसे तो लगेगा कि भाई संबंध बिल्कुल सामान्य है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब थोड़ा बहुत सहयोग लेने की बात आएगी तो वहाँ पर आपको इसका अनुभव होगा कि ये सहयोग हमें कम प्राप्त हो रहा है। तो इसके लिए आप मानसिक रूप से तैयार रहें, डिपेंड ना रहें परिवार के ऊपर, मैं ये कहना चाहता हूँ। शिक्षा के लिए कैसा रहेगा छात्रों को, छात्रों को शिक्षा संबंधित मामलों में कैसा रहने वाला है? देखिए, बहुत अत्यधिक परिश्रम की आवश्यकता है आप धनु लगन के छात्रों को। अगर आपने परिश्रम नहीं किया, मैं बहुत स्पष्ट शब्दों में कह रहा हूं, तो आपके परिणाम बहुत गड़बड़ हो सकते हैं। तो इसीलिए आप परिश्रम करेंगे, और अगर परिश्रम करेंगे तो दिल आपका प्रसन्न हो जाएगा, ये भी मैं बता दूं। परिणाम इस प्रकार के आ जाएंगे जो आपको उम्मीद भी नहीं होगी। सब कुछ डिपेंड करेगा आपकी मेहनत पर, परिश्रम पर। परिश्रम करेंगे परिणाम उत्तम प्राप्त होंगे, सर्वोत्तम बल्कि। नहीं करेंगे तो परिणाम स्थिति ये रहेगी। अब आपके ऊपर है ये कि आप कौन सा रास्ता चुनते हैं। संतान की बात कर लें, संतान की ओर से भी सामान्य से बेहतर परिणामों की प्राप्ति जो है वो माता-पिता को रहेगी। बहुत उत्तम परिणाम तो प्राप्त नहीं हो पाएंगे, हाँ, लेकिन मध्यम या तो होंगे या मध्यम से थोड़ा ऊपर। स्वास्थ्य कैसा रहेगा, तो स्वास्थ्य के विषय में भी मैं बताना चाहूंगा कि स्वास्थ्य जो है आपका सामान्य रहेगा, बीच-बीच में हल्की फुल्की कुछ समस्या बनेगी, वैसे ओवरऑल आपका स्वास्थ्य जो है वो सामान्य रहेगा। अब उपाय क्या किए जाएं कि जो आपकी थोड़ी बहुत समस्याएं जो मैंने बताई भी हैं, और क्योंकि शनि की साढ़े साती है, सबसे पहले तो शनि की साढ़े साती का उपाय करें आप। प्रत्येक शनिवार को शनि मंदिर जाइए, वहां जाकर के बैठ करके पूजा करें, शनि महाराज की प्रतिमा के ऊपर सरसों का तेल चढ़ाएं, काली उड़द की दाल ले जाएं, वो उनके श्री चरणों में रखें, सरसों के तेल का दीपक जलाएं, वहां बैठ करके शनि चालीसा का पाठ करें या शनि स्तोत्र का पाठ करें या शनि के मंत्रों का जाप करें, एक माला, तीन माला या पांच माला। ये आपने करना है रेगुलर। रेगुलर मतलब every Saturday in the evening after sunset.
अगर आप ये करते रहे एवरी सैटरडे जो उपाय हम बता रहे हैं, तो निश्चित रूप से जो आपकी मानसिक तनाव है उसमें कमी आएगी, सुकून महसूस करेंगे आप, आप खुद अनुभव करेंगे। गुरुवार के दिन केले के वृक्ष की कर, पूजा करना बिल्कुल ना भूलें और मंगलवार के दिन आप हनुमान जी के मंदिर में जाएं, वहां जाकर के हनुमान जी की प्रतिमा के ऊपर चोला चढ़ाएं, सरसों के तेल का दीपक जलाएं, प्रसाद चढ़ाएं, बूंदी का या बेसन के लड्डुओं का, और वहां बैठ करके आप हनुमान स्तोत्र या हनुमान चालीसा का पाठ करें। हनुमान अष्टक है, हनुमान जी का बजरंग बाण है, और अंत में आरती से पूजा संपन्न करें। देखिए आपकी कितनी समस्याएं ऐसे हवा हो जाएंगी, जो बताई भी हैं हमने वो भी सब साफ हो जाएंगी। तो आप जो धनु लगन के जातक हैं, आपको ये मासिक राशिफल जो सितंबर 2021 का है कैसा लगा? अगर अच्छा लगा, पसंद आया तो आप इसको लाइक करें करें, चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें, शेयर करें अधिक से अधिक मात्रा में, और जो बेल आइकन है उसको भी अवश्य दबाएं ताकि आने वाले समय में जो भी हमारे द्वारा निर्मित वीडियोज़ हैं नए नए कार्यक्रमों के, वो आप तक आसानी से पहुंच सकें और आप उनका भी समय अनुसार लाभ प्राप्त कर सकें। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।